नियम कायदे और कानून को सिखाने वाले जिम्मेदार जब खुद ही नियम कानून की धचया उड़ाने लगे तो इस बात पर सवाल उठाना लाज़मी है ऐसा ही कुछ हो रहा है जबलपूर में जहां जनता की सेवा के लिए चल रही एफ रवी डायल सो वाहन जिसमें सवार होकर पुलिस किसी भी घटना दुर घटना की सूचना लगते ही मौके पर पहुसती है पर पुलिस विभाग में लगी प्राइवेट कमपनी भारत विकास ग्रूप पूरे की जिले में चल रही करी 45 डायल सो वाहन वीमा के कई साल पहले खत्म हो चुका है सो बिना वीमा के पराटे से दौड रही है जबलपुर के सहरी एवं ग्रामीर छेतरों में 24 घंटे तैनात रहने वाली डायल सो धीरे धीरे खत्म होने के गगार में है प्राइवेट कंपनी की मनमानी से डायल सो वाहन खराब होकर वर्क सौप पर खड़ी है और जो सडकों पर चल रही है उनका वीमा कई साल पहले खत्म हो चुका है वही इस मामले की जाच की गई तो डायल सो वाहनों के रजिस्टेशन नंबर के आधार पर आनलाइन वीमा चेक करने पर अधिकतर वाहनों के 2016 में ही खत्म हो चुके हैं इस पूरे मामले में भारत विकास ग्रुप कंपनी के जिम्भेदार जहां कुछ भी बोलने को तयार नहीं वही SP रेडियो जितेंद्र पतेल ने वाहनों का वीमा नहीं होने की बात को स्युकारते हुए इसे भारत विकास ग्रुप कम्पनी की गलती बताई और कहा कि जल्द ही सभी वाहनों का वीमा हो जाएगा इसकी जानकारी हैटकॉर्टर को भेज दी गई है विरो रिपोर्ट आई पी एंड